दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका संगीत शिक्षा इन हिंदी में जहां दोस्तो हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं संगीत शिक्षा इन हिंदी पर जिसमें हम आपको संगीत कारों के और गीत कारों के गायत तलाकारों के जीवन के बारे में उनकी संगीत यात्रा के बा तो आप संगीत सीखने के साथ साथ आप उनकी जीवन यात्रा के बारे में भी जान सकती हैं। संगीत की और विशेश रुची थी। बहुत छोटी समय में अभ्यास के माध्यम से इन्होंने बांसुरी वादन पर अच्छा दिकार प्राप्त किया था। में लेल भी कर लिया था। मंबई और करांजी की चोटी अदालत में कुछ दिनों तक भात्खंडे साहब ने वकालत भी की थी। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो दिल से लाइक जरूर दीजेगा और शेयर जरूर कीजेगा। साथ में अपने कमेंट्स भी दे सकते हैं अगर आप संगीत के पुजारी हैं संगीत को पसंद करते हैं तो कमेंट भी कीजेए अब बताईए कि वीडियो कैसा लग रहा है और यह जानकारी यह जीवनी आपको कैसी लगी। तो आपको बता दे कि भातखंडे साब में संगीत का परियापत अध्यन किया उसके बाद 1904 में संगीत संबंदी खोज के लिए यात्रा शुरू कर दे सबसे पहले दक्षन भारत गए उत्तर भारत के नगरों का भ्रमन किया प्रमुक स्थानों में जैसे हधराबाद, मदरा तिंजौर, मैसूर, विजया नगरम, नाकपुर, एहमदाबाद, आगरा, अलहबाद, लखनव, दिल्ली और बीकनेर भी गए इन नगरों में पुस्तकालों में जाकर संगीत सम्मंदी उपलब्ध पुस्तकों का ध्यान किया, संगीत पर विचार विनमय किया और आपको बत इनसे उन्न ने काफी अनुभव किया, कि किसी को भी बंदिश के बारे में सही-सही ज्ञान प्राप्त करने के लिए काफी कस्ट उठाने पड़ते हैं, इन्ही सब बातों को अन्होंने अपने दिल में संजोया और उन्हें संगीत की शास्त्री पुस्तकों को प्रकाशित कर पु Wieana पुस्तु को पंडित भाएक्खंडे जी की सबसे बड़ी देन है regulating उन्होंने सरल और सुपोद स्वृरलपि पदफी को जन्मदिया समय-समय के साथ किए स्वरलपी पदितिया प्रचार में थी लेकिन कुछ न कुछ तुटिया थी इसलिए उन्होंने एक नवीन स्वरलपी पदिति भात खंडे स्वरलपी पदिति का निर्मान किया जो विशीश तोर पर प्रारंबिक विद्यार्थियों के लिए काफी लाबदायक थी प्रत्येक राग की बारी की उसमें होने वाले यूज होने वाले जो कण हैं मुर्की हैं खटके हैं उनका वजन जो स्पष्ट नहीं थे उनको उन्होंने स्पष्ट किया और साथ ही बंदिश और राग की रूप रेखा की पूरी जहलक उसमें मिलने लगी अत्यादिक सूक्ष में आयोजन कश्रे भातखंडे जी को जाता है आपने बड़ोदा नदेश के सयोग से 1916 में बड़ोदा में एक संगीत सम्मेलन का आयोजन करवाया और उसी में All India Music Academy की स्थापना का प्रस्ताव भी दिया इसके बाद बड़े-बड़े जगों पर संगीत सम्मेलनों का आयोजन संगीत सम्मेलन के विवहारिक पक्ष के साथ उसकी शास्त्री पक्ष की विवेचना भी हो रही थी राग रागनियों के सरूपों में मद्भेद होने के बाद संगीत गोश्टियों के द्वारा उन्हें शुद्ध और प्रमानित रूप भी दिया जाने लगा पातखंडे ज अन्तिम समेलन सन 1926 में लखनों में आयोज़त कराया गया जिसका उदेश था लखनों में शास्ते संगीत विद्याले की स्थापना कराना उसी उद्धेश में मैरिस म्यूजिक कॉलिज का जन्म हुआ जो भातखंडे संगीत संस्थान बीमड विद्याले के नाम से विख्या है भातखंडे जी ने अपने जीवन के प्रतिक्षन को संगीत की सेवा में अर्पित किया इस तरह आज के संगीत शिक्षकों प्रेमी और विद्यार्थियों को उस सदा के लिए रणी बनाकर 11 सितंबर सन 1936 को इस दुनिया से रुखसत हो गए दोस्तों संगीत की अगर बात भातखंडे के लिए हम आपको कुछ ऐसी बाते भी बताएं दोस्तों जो शायर आप नहीं जानते होंगे एक विद्वान व्यक्ति और प्रख्यात संगीत कार्थ वो थे ही साथ ही साथ ही साथ उन्होंने भातखंडे संगीत शास्ट की जो रचना की कई केंद्र उनके पुस्तकों को रागों का खजाना कहा जाता है उनका पूरा नाम विश्नी नारायन भातखंडे था और वे बालकेश्वर मुंबई में प्रामण परिवार में पैदा हुए थे संगीत के प्रति उनका एक अजीब ही लगाव था उन्होंने भारत में संगीत संबेलान और संगीत विध्यालोयों की स्थापना की और उन्होंने संगीत को लेकर जो कारे किया है दोस्तों उसे बुलाना आसाल नहीं है तो अगर आप भी संगीत को पसंद करते हैं और संगीत की बारी क्यों को समझना चाहते हैं तो आज ही जोइन कर लिजे हमारा चानल संगीत शि किस कलाकार की जीवनी के बारे में जाना चाहते हैं कोमेंट में जरूर हमें बताएं झाल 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 हो झाल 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 झाल